बाल भूग इसे बनाने के लिए आपको चाहिए तीन कटोरी, चावल या फिर गेहूं एक कटोरी, मूँ, चना या फिर अरहर की दाल आधा कटोरी, मूँ फली और चीनी सभी सामगरियों को अलग से भूने अब इन भूने हुए पदार्थों में चीनी मिलाए और इसका एक मिश्रण तयार करें इसे पीस ले और चान कर एक सूखे डब्बि में भरकर रखते शिशू को खिलाने के लिए दो से चार चमच इस मिश्रण को एक कटोरी में ले एक भाग स्किम्ड मिल्क पाउडर और दस भाग पानी मिले हुए मिश्रण को इसमें डाले और एक खोल बनाए उपर से एक छोटा टमच घी डाले और शिशू को प्यार से खिलाए क्योंकि सही पोशन है स्वस्त जीवन का आधार इन रेसिपी में इस्तेमाल किये गए गेहूं, चावल, दाल, स्किम्ड मिल्क पाउडर और देसी घी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ICDS विभाग की ड्राई टेक होम राशन स्कीम के अंतरगत दिये जा रहे हैं